Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, Shiba Inu का प्राइस लास्ट 24 आवर में तो आप लोग बुलिश सेंटीमेंट के साथ देख ही रहे हो, लेकिन अगर आप लोगों ने लास्ट 7 डेज में Shiba Inu की रिकवरी देखी है तो वो रिकवरी भी शायद आपकी होल्डिंग में बिल्कुल साफ आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। इसका सबसे बड़ा जो इंपैक्ट है, जिसकी वजह से हम सब लोग वेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोग Shiba Inu को होल्ड करके बैठे हैं दोस्तों, उसकी न्यूज आर्टिकल्स भी 1 आवर पहले, 2 आवर पहले, 3 आवर पहले बहुत सारे crypto आर्टिकल वेबसाइट पर शेयर किए गए हैं और बहुत ही जल्दी we are in the Shiba Inu layer 2 network. Shiba Inu about to launch Ethereum layer 2 network Shibarium in beta. इसके अलावा जो सबसे बड़ी न्यूज है, आप लोग जानते हैं कि Shibarium लेयर 2 जो लॉन्च होने वाला है, Shiba Inu एक बार फिर से इथेरियम वेल्स का टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट बन चुका है। Shiba Inu becomes ETH Whales largest holding ahead of Shibarium launch. Shibarium launch होने से जो डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ने वाला है उसको तो आप लोगों को इस वीडियो में मैं पूरा बताने ही वाला हूं। इससे पहले आप लोगों को मैं दो वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूं कि रिसेंटली एक नया माइनिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है Omega Network. तो जाइए, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है और अभी मेरे साथ Omega Network की माइनिंग भी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका ऑफिशियल यूआरएल है omtch.com। 970 मिलियन का ये प्रोजेक्ट और दिसंबर 2023 में इसी साल के लास्ट तक इस प्रोजेक्ट का भी मेन नेट आ जाएगा। जस्ट लाइक पाई, आपको ये प्रोजेक्ट आज से ही माइनिंग के लिए शुरू करना है, क्योंकि इसके अंदर कोई ट्रेडिंग नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, सिंपली फ्री माइनिंग है, जैसे हम लोग ऑलरेडी Core DAO और पाई नेटवर्क की कर रहे हैं। लेकिन सबसे अच्छी खुशखबरी यह है कि इस साल के एंड तक, दिसंबर 2023 के अंदर तक इसका मेननेट आ जाएगा और टोटल जो सप्लाई है वो है 970 मिलियन की। दोस्तों दिसंबर 2023 तक ना भी आए, 3-4 महीने बाद आए, मार्च 2024 में आए, फरवरी 2024 में आए, लेकिन माइनिंग अभी स्टार्ट कर लो ताकि आप लोगों के पास आने वाले एक साल में काफी अच्छे टोकन बन सके। और कमाल की बात, ये प्रोजेक्ट Core DAO कम्युनिटी ने ही शेयर किया है, तो इस प्रोजेक्ट में भी दोस्तों वो होने वाला है जो रिसेंट अब Core DAO में आपको कल से दिखने वाला है। Core DAO की वैल्यू जो हजार डॉलर से एक प्रॉपर कोर की बताई जा रही है, आने वाले टाइम में the future of crypto currency Omega Network भी उसी वैल्यूएशन पर खड़ा होगा। तो आज ही इसकी माइनिंग को ज्वाइन कर लीजिए। अब चलिए Shibarium से रिलेटेड अपडेट चेक करते हैं और एग्जैक्टली Shiba Inu पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो भी जानते हैं। देखिए, Shiba Inu will soon launch a public beta for its Shibarium Layer 2 network will born as its native token. सबसे पहले इस वीडियो में तीन सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर हैं Shiba से रिलेटेड वो जरूर जानना। जो ये Shibarium लॉन्च होने जा रहा है, जो हम बोल रहे हैं लेयर 2 नेटवर्क बनने जा रहा है, इसका जो नेटिव प्रोजेक्ट होगा वो होगा बोन। इसका नेटिव प्रोजेक्ट Shiba Inu नहीं होगा, क्योंकि Shiba Inu एक पूरा कोर है, Shiba Inu एक पूरा इकोसिस्टम है। इस इकोसिस्टम के बीच में एक प्रॉपर जो है नई नई यूटिलिटीज, नए नए टोकन, blockchain ऐड की जा रही है। तो Shiba Inu यूज नहीं होगा, यूज होगा नेटिव टोकन बोन। मतलब अगर आपको Shibarium टोकन दिखाई दे तो Shibarium का जो नेटिव प्रोजेक्ट है बोन, इसका सीधा इंपैक्ट आपको बताता हूं, बोन का प्राइस बढ़ने वाला है आने वाले कुछ ही टाइम के अंदर। आज भी अगर आप लोग देखें तो Shiba Inu के साथ साथ अगर हम लोग बोन के प्राइस पर भी इंपैक्ट डालें तो बोन के प्राइस पर भी आप यहां देखेंगे कि बोन का प्राइस भी, ये वो वाला बोन नहीं है, बोन मतलब Shiba Inu bone, Shiba swap, ये बोन, ओके। तो इस बोन का प्राइस आप देखिए, ये देखिए, ये 70-80 रुपीस की रेंज का टोकन था, लास्ट 24 our में 13%, 109, मतलब 100 रुपए से ऊपर जा चुका है और इस टाइम पर 130 के रैंक पर आ चुका है coin मार्केट कैप में। और इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम आप देखिए 283%, यानी कि लोगों को बिल्कुल सीधा सीधा पता है कि Shibarium लॉन्च होने से बोन की वैल्यूएशन डेफिनेटली बढ़नी ही बढ़नी है, क्योंकि ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक लेयर 2 स्केलिंग सोल्यूशन का प्रोजेक्ट बन गया Shibarium blockchain का। अब Shiba Inu पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ना है वो अगली लाइन में सुनिए। Shibarium transaction will also include SHIB token burn. Yes, Shibarium blockchain के ऊपर जितने भी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस होंगी, हर ट्रांजैक्शन के अंदर Shiba टोकन को बर्न किया जाएगा, जिसका डायरेक्टली इंपैक्ट Shiba की सप्लाई पर होगा। और आने वाले 6 महीने साल में Shibarium के आने के बाद आप लोगों को Shiba की सप्लाई घटती हुई और Shiba का प्राइस डेफिनेटली बहुत बड़ा बनता हुआ दिखाई देगा। crypto एनालिस्ट का तो यह मानना है कि आने वाले इस साल के एंड तक Shiba Inu सिंगल जीरो में रह जाएगा। अगर आज आप लोग Shiba Inu का प्राइस देखें तो वो ट्रिपल जीरो में 84 की सीरीज पर चल रहा है, लेकिन जो प्रेडिक्शन निकल कर आ रहा है इस साल के एंड तक वो सिंगल जीरो में रह जाएगा, यानी कि Shiba Inu के अंदर काफी बड़ा इंपैक्ट आने वाला है। सेकंड जीरो की तो पूरी सीरीज अभी बिल्कुल ही फ्री बैठी है, यानी कि Shiba Inu में इस साल के एंड तक डेफिनेटली हमें बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन उसका जो सबसे बड़ा दामोदार होगा वो होगा Shibarium की ट्रांजैक्शंस पे। जितना ज्यादा ट्रांजैक्शंस उतने ज्यादा Shiba Inu बर्न होंगे, यानी कि जितना ज्यादा Shibarium का यूज होगा, ट्रांजैक्शंस होंगी, उतने Shiba Inu बर्न होंगे, सप्लाई रिड्यूस होगी और प्राइस बढ़ेगा। लेकिन आपको यह जरूर ध्यान रखना है, जो ये Shiba Inu का लेयर 2 है Shibarium, इसका जो नेटिव प्रोजेक्ट है वो बोन है और बोन का प्राइस मैं आपको दिखा चुका हूं। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट बोन में भी बनता है तो बोन आप लोगों के लिए काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकता है आने वाले टाइम में। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म है वो ये है कि Shibarium जो है वो अपनी बीटा फॉर्म लॉन्च करने जा रहा है और इसके अंदर 20 मिलियन बोन टोकन, जिनकी वर्थ आज की डेट में 27 मिलियन डॉलर है, वो रिजर्व रखे जाएंगे रिवॉर्ड्स पे आउट करने के लिए। जब भी ये Shibarium लॉन्च होगी तो 27 मिलियन डॉलर के रिवॉर्ड्स भी दिए जाएंगे। अब वो रिवॉर्ड्स होल्डर को कैसे दिए जाएंगे, Shibarium में ट्रांजैक्शन के बेस पे दिए जाएंगे या हम लोग Shiba Inu के होल्डर हैं इस वजह से हमें दिया जाएगा, वो आने वाले टाइम में कंफर्म होगा। लेकिन 20 मिलियन बोन टोकन को एज अ रिवॉर्ड दिया जाएगा। और Shibarium की ट्रांजैक्शंस में जितने भी गैस भी लगनी है वो बोन लगनी है, लेकिन हेल्प क्या होगी Shiba Inu बर्न होने में, यानी कि ये डेफिनेटली कंफर्म हो गया। और इट्स नॉट अबाउट कि ये सिंगल आर्टिकल है, ऐसे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल है। ये देखिए Shiba Inu Shibarium on verge of beta version launch, उसके बाद यहां पर Shiba Inu developers to launch Shibarium L2 network beta, मतलब काफी सारी वेबसाइट पर आ चुका है। इट मींस बहुत ही जल्दी, जैसे हम एक्सपेक्ट भी कर रहे हैं कि क्वार्टर वन 2023 यानी कि मार्च 2023 से पहले पहले डेफिनेटली Shiba आ जाएगा। और ये आर्टिकल तो ये बता रहे हैं कि शायद जनवरी एंड तक आ जाए, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि मार्च 2023।
तक डेफिनेटली shiba अपने लेयर टू स्केलिंग सॉल्यूशन पर आ जाएगी। इसके अलावा अब इसके अंदर बेसिकली होने क्या वाला है, दो बहुत बड़े मर्ज होने जा रहे हैं, दो बड़े बहुत बड़े कॉम्बिनेशन हो जा, होने जा रहे हैं। Shiba Inu अपने लेयर टू Shibarium में और उसके साथ साथ वेब थ्री, यानी कि यूटिलिटीज की भी कोई भी कमी Shiba Inu के इकोसिस्टम में आने वाले टाइम में आपको नहीं दिखेगी। एक complete decentralise metaverse and gaming ecosystem base जो crypto टोकन है वो होगा Shiba Inu। यानी कि आज तक हम लोग Shiba Inu को सिर्फ उसके टोकन के नाम से जानते थे, लेकिन आने वाले टाइम में गेमिंग इकोसिस्टम, डिसेंट्रलाइज मेटावर्स और उसके साथ साथ वेब थ्री और Shibarium का कॉम्बिनेशन जो है वो Shiba Inu को और ज्यादा से ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएगा। प्राइस जो है वो Shibarium ट्रांजैक्शन से बढ़ेगा और दूसरा कॉम्बिनेशन से वेब थ्री, मेटावर्स और गेमिंग टोकन के इकोसिस्टम की कॉम्बिनेशन से Shiba Inu इस साल के एंड तक काफी बड़ा रिटर्न भी देगा और बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट भी बनेगा। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं इस टाइम पे crypto मार्केट में जो टॉप सेकंड प्रोजेक्ट है वो ऑलरेडी shiba बन चुका है और उसकी सबसे मेजर यूटिलिटी Shiba स्वैप आने के बाद shiba बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बन चुका है और Shibarium जो है वो इसके अंदर अब बहुत बड़ा इंपैक्ट आने वाले कुछ ही टाइम में डालने वाला है। So still hope for the bullish sentiment and yes, if you are holder of Shiba, you will be happy in next six or seven month. This is the overall latest update for today. But please keep it in mind, you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to invest in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.